Bigg Boss के घर में अब धीरे धीरे कंटेस्टेंट्स जाग रहे हैं कि उन्हें शो में दिखना है। ऐसे में लेटेस्ट एपिसोड में थोड़ा बहुत आशिका नजर आई। आशिका भाटिया को किसी दूसरे की तू तू मैं मैं के बीच पार्टिसिपेट करते देखा गया। ऐसे में जिया शंकर ने आशिका पर कमेंट किया कि आशिका को वीकेंड में कहा गया था कि देखो अब आशिका किसी की भी लड़ाई में भिड़ने की कोशिश कर रही है। बता दें शो में जिया और मनीषा रानी के बीच बेड पर खाना खाने को लेकर कहा सुनी हो गई थी। इस पर आशिका का कहना था कि अगर मनीषा ने थोड़ा गिरा दिया तो जिया उसे उठा ले। फलक नाज और अविनाश के बीच अलग ही खिचड़ी पक रही है। ऐसे में अब फलक को अजीब एहसास होता दिख रहा है। शो में वो इस फीलिंग से भागती नजर आई। असल में अविनाश, जिया और फलक साथ में हमेशा की तरह बैठे हुए थे। ऐसे में फलक अलग जोन में थी, जिसके बाद अविनाश ने उन्हें वापस आने के लिए कहा। तभी फलक ने घर में हुई दोस्ती को लेकर कहा कि वो बाहर ऐसी नहीं है, वो पार्टीज करना पसंद नहीं करती, बस घर पर ही रहती है। उनके कहने का मतलब था कि घर से बाहर जाने के बाद वो जिया और अविनाश से कम मिल पाएंगी। ऐसे में जिया भड़क गई और बोली कि अगर तुम पार्टी नहीं करती तो कम से कम चाय की टपरी पर मिल लेना। वही अविनाश चुप हो गए। इस बीच फलक इरिटेट होकर जिया और अविनाश से दूर हो गई। फलक के जाने के बाद जिया ने अविनाश को कहा कि अभी ब्रेक लगा लो, तो ये सुनकर अविनाश ने कहा कि तुम्हारे कहने से क्या होता है, मैं जानता हूँ कि क्या करना है। एंटरटेनमेंट की दुनिया से जुड़ी हर खबर के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।